Hello everyone, welcome back to Students Buzz. NEET 2024 के काफ़ी सारे ऐसे एस्पिरेंट हैं जिनके मेरे पास मैसेजेस, कमेंट्स आए मेरे वीडियोस पे कि भैया मेरा जो रजिस्ट्रेशन है वहाँ पे लाइक ओटीपी नहीं आ रहा है एंड बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनका कहीं ना कहीं फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गया है। तो क्या-क्या चीज़ों को लाइक आप उसमें एडिट कर सकते हो। और इसके साथ अगर मैं आपको बताऊं तो बहुत सारी ऐसी जो चीज़ें हैं जिसके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। उससे पहले आपको एक चीज़ और बता दूं कि 99% चांसेस है कि यार अभी बहुत सारे स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है और आपका जो डेट है वो भी बहुत पास आ गया है। तो डेफिनेटली चांसेस है कि यार एनटीए आपका फिर से करेक्शन, यहाँ पे जो फॉर्म फिलिंग की डेट है उसको एक नोटिस रिलीज करके वो बढ़ा देगा। तो वो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो भी फर्दर अपडेट आती है सब कुछ आपको मिल जाएगा। साथ में हमारा जो Students Buzz का टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे ऑलरेडी यार सड़सठ सौ से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स स्टूडेंट है, तो वो भी आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए। एक इंपॉर्टेंट बात आप सभी लोगों को बता दूं कि बहुत सारे बच्चे मैं देखता हूं काउंसलिंग के टाइम पे नीट की लाइक उनका लाइक बैकअप ऑप्शन के रूप में बहुत सारे एग्जाम्स को नहीं फिलअप करते हैं। तो कमेंट में मैं आपके लिए ICAR CUET का जो फॉर्म है वो भी आ गया है, तो वो आप कैसे अप्लाई कर सकते हो उसका भी लिंक दे दिया हूँ, जाकर उस वीडियो को जरूर देख लेना इसके बाद और अप्लाई कर लेना एज ए बैकअप के रूप में, राइट। क्योंकि क्या है ना कि बहुत सारे बच्चों का एग्जाम अच्छा नहीं जाता है, मैं नहीं चाहता यार किसी का एग्जाम अच्छा ना जाए, बट फिर भी आपके लिए कहीं ना कहीं एक बैकअप ऑप्शन होना चाहिए जहां से आपको बहुत सारे गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में एडमिशन मिल जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये लास्ट ईयर का मैं आपको नोटिस दिखा रहा हूँ, ठीक है। हालांकि इस साल का अगर आप देखोगे ये नोटिस तो 9 फरवरी से लेकर 9 मार्च तक आपकी लास्ट डेट होने वाली है। करेक्शन की अगर बात करें तो यार देखो करेक्शन के लिए यहाँ पे बताया गया है करेक्शन इन पर्टिकुलर्स, ये आपका अभी वेबसाइट में मतलब बाद में बता दिया जाएगा, तो जल्दी ही नोटिस आ जाएगा। उसके बाद मैं आपको एक वीडियो दे दूंगा और चैनल पे भी अपडेट कर दूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आ जाती है, जैसे कि अगर आप ये देखोगे तो क्या था लास्ट ईयर एनटीए फिर से अपना फॉर्म को फिलअप करने के लिए देख सकते हो यहाँ पे 12 अप्रैल से लेके 15 अप्रैल के बीच में टाइम दिया था और यहाँ पे बताया गया था this opportunity is being provided for the all candidates, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो अभी तक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं कर चुके हैं या फिर जो बच्चे फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी करना चाह रहे हैं वो लोग भी कर सकते हैं, राइट। अब यहाँ पे नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो देखो ये है आपका नोटिस जहाँ पे आपको करेक्शन के रिगार्डिंग आपको 2 से 3 दिन का टाइम देता है। तो आपको मैं अपडेट कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे भी, तो आप लोग जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये 2 से 3 दिन का ही आएगा। उसमें अगर आप करेक्शन नहीं कर पाओगे तो आपका फिर करेक्शन नहीं हो पाएगा। क्या क्या चीज़ों को आप लोग करेक्शन कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, तो देखो यहाँ पे 2 टाइप के बच्चे होते हैं। अब यहाँ पे देखो यार मैं आपको बता देता हूँ, mobile number, email address, permanent address, इन सभी में मैंने form filling के टाइम पे भी आपको बताया हुआ था, जो मैंने लॉन्ग वीडियो बनाया हुआ था 20 मिनट के अराउंड, कि इसमें आप कोई भी करेक्शन नहीं कर सकते हैं, तो इसको बहुत ही केयरफुली फिलअप करिएगा, राइट। और उससे पहले यार वीडियो को लाइक भी कर दीजिए आप लोग। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यार फॉर आधार वेरीफाइड candidate, अब जिन बच्चों का आधार वेरीफाई हो जाता है यार, तो वो अपना candidate name, date of birth या फिर हम बात करें जेंडर, तो इसमें आप लोग करेक्शन नहीं कर सकते हो। मदर नेम फादर नेम में अगर बात करें तो a candidate can change either father's name और मदर्स नेम, ओनली वन, मतलब एक आप इसमें से कोई भी करेक्शन कर सकते हो। उसके बाद बात आती है कि यार candidate can change category and upload category certificate if applicable, तो यस यहाँ पे भी आप देख सकते हो सब कैटेगरी पीडब्ल्यूडी जो candidate हैं वो भी एप्लीकेबल है, यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। सिटी एंड मीडियम जो है यार ये आप डेफिनेटली चेंज कर सकते हो कि कहाँ पे आपका सेंटर जाने वाला है। साथ में आपको क्वालिफिकेशन जो आपका है क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्व का डिटेल जो भी है, स्कूल वगैरह का, बोर्ड का आपका मार्क्स वगैरह, तो इन सभी में भी आप करेक्शन कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे नेक्स्ट बात करूँ तो जिनका आधार नहीं वेरीफाइड है उनके लिए क्या क्या यहाँ पे ऑप्शन है, तो देखो यार यहाँ पे बताया गया है कि candidate, यहाँ पे आपको मैं दिखा दे रहा हूँ candidate, ठीक है, और candidate can change other candidates name और फादर नेम मदर नेम, तो इन तीनों में से आप कोई भी एक चेंज कर सकते हो। तो बात आती है क्या भैया क्या सर मेरा करेक्शन के लिए कोई अलग से पैसा लगेगा या फिर नहीं, तो नहीं, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको कोई भी अदर फीस पे नहीं करना होगा, ठीक है, मतलब आपको करेक्शन के लिए कोई अदर से फी नहीं पे करना होगा। उसके बाद कैटेगरी अगर बात करें तो yes candidate can change category certificate and upload जो भी डॉक्यूमेंट्स है, सब कैटेगरी भी अगर आपको चेंज करना है तो वो भी आप कर सकते हो, और जो एप्लीकेबल आपका सर्टिफिकेट है वो आपको लगाना पड़ेगा। उसके बाद जिनका आधार वेरीफाइड नहीं है, date of birth and gender, तो यस ये आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। लेकिन देखो यहाँ पे जिनका वेरीफाइड है तो वो अपना जेंडर और ये डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे आपका नो ऑलरेडी लिखा हुआ है एंड ये सेम चीजें एप्लीकेबल होती है। हालांकि अगर कोई चेंजेस वगैरह फर्दर आता है तो मैं आपको यूट्यूब पे इन्फॉर्म कर दूंगा, तो don't worry about that guys. उसके बाद अगर मैं बात करूं तो क्वालिफिकेशन इंक्लूडिंग पासिंग ईयर जो भी है आपका, तो ये क्लास टेन का एंड क्लास ट्वेल्व का, ये भी आप जो है सब कुछ चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो I hope कि आपको यार समझ में आ गया होगा। देखो यहाँ पे ये जो वेबसाइट है, यहाँ पे अभी आपका पता ही होगा वेबसाइट क्या है यार, exams dot N T A dot A C dot in slash NEET, ठीक है, ये आपकी वेबसाइट है। तो अगर हम यहाँ पे बात करूँ तो देखो ये जो नोटिस है, अब इसके थ्रू क्या है कि यार आपको नीट के थ्रू ही बहुत सारे कोर्सेज में एडमिशन मिल जाता है। साथ में यार जो मैंने Students Buzz पे अपनी वीडियोस बनाई है तो वो भी आप जाकर देख सकते हो, उसके थ्रू भी लाइक आपको बहुत जगह एडमिशन मिल रहा होता है। तो ये मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। बहुत ही एक्टिव रहना है आपको दो तीन, दो तीन दिन, क्योंकि क्या है जल्दी ही मतलब ये चीज़ें आ जाती है। तो ये चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। 5 मई को आपका एग्जाम होने वाला है, है ना। So thank you so much for watching this video guys.